नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल ab classes में आपका स्वागत है। आज का सब्जेक्ट है engineering mechanics, जिसके अंदर आज मैं समझाने वाला हूं system of forces एंड उसके टाइप्स। यह एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि mechanical से रिलेटेड जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उन सभी में कई बार इस टॉपिक से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। यदि आप इसको समझना चाहते हैं तो वीडियो पूरा देखें, जो भी मैं समझा रहा हूं उसको ध्यान से सुनें और अंत में वीडियो को लाइक जरूर करें। अब चलते हैं आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सामने आप देख सकते हैं एक डेफिनेशन लिखी हुई है इंग्लिश और हिंदी में, इसको पढ़कर भी आप समझ सकते हैं, लेकिन मैं अपने अनुसार इसको समझा देता हूं, ध्यान से सुनें। एक्चुअली system of forces क्या होता है, जब किसी एक बॉडी पर या किसी सिस्टम पर एक साथ, याद रखें, एक साथ कई फोर्स एक्ट होते हैं या फिर कई फोर्स लग रहे होते हैं, तो उस पूरे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, system of forces. एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। हमने मान लिया यहां पर एक सिस्टम बना लेते हैं। हमने क्या मान लिया, एक, एक कोई क्या है, एक सिस्टम है। इस सिस्टम का वेट क्या है, W मान लिया मैंने, ठीक है। ये क्या मान लिया मैंने, एक सिस्टम, यहां पर सिस्टम लिख देते हैं तो आपको अच्छे समझ में आ जाए। ये कोई एक सिस्टम। अब हमने मान लिया इस पर फोर्स लग रहा है कुछ, हमने मान लिया ये क्या है, एफ वन फोर्स लग रहा है और दूसरा हमने मान लिया इसमें एफ टू फोर्स लग रहा है। और इसको बैलेंस के लिए हमने नीचे मान लिया कुछ नीचे से फोर्स लग रहा है, मान लिया एफ थ्री फोर्स लग रहा है और यहां पर हमने मान लिया इसको एफ फोर्स फोर्स लग रहा है। अब हमने क्या देखा, यहां पर एक सिस्टम है, ठीक है, उस पर एक साथ F one, F two, F three, F four, चार फोर्स यहां पर एक्ट हो रहे हैं। तो इस पूरे सिस्टम को हम क्या बोलेंगे, जो यहां पर हेडिंग डली हुई system of forces बोलेंगे। अब यहां पर क्या होता है, ये फोर्स लग रहा है आपको दिख रहा होगा, इसकी कुछ ना कुछ डायरेक्शन है और कहां पर लग रहे हैं ये इसकी क्रिया रेखा है और किस पॉइंट पर लग रहे हैं यह भी जरूरी है। तो जो डायरेक्शन है ये किस पॉइंट पर लगते हैं और किस प्रकार लगते हैं, इनकी क्रिया रेखा क्या होती है, इन सभी के आधार पर इनको क्लासीफाई किया जाता है, या फिर ऐसा बोल सकते हैं इन सभी के आधार पर ये डिफरेंट टाइप्स के सिस्टम होते हैं। तो कौन-कौन से होते हैं उनको पहले सबसे पहले समझ लेते हैं। अब यहाँ पर सामने आपको एक चार्ट दिखने लगा होगा जो क्लासिफिकेशन का एक चार्ट के थ्रू मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर देखें जो system of forces होते हैं सबसे पहले टू टाइप्स के होते हैं। पहला होता है coplanar forces, दूसरा होता है non coplanar forces. अब जो coplanar forces है वह डिवाइड किया जाता है तीन भागों में। पहला होता है coplanar non concurrent concurrent forces, दूसरा होता है कॉप्लेनर नॉन कॉन्करेंट फोर्सेस और तीसरा होता है कॉप्लेनर पैरेलल फोर्सेस। लेकिन याद रखें जो कॉप्लेनर पैरेलल फोर्सेस हैं यह भी दो भागों में डिवाइड रहते हैं, एक होते हैं लाइक पैरेलल फोर्सेस, एक होते हैं अनलाइक पैरेलल फोर्सेस। इसके बाद अब जो नॉन कॉप्लेनर फोर्सेस हैं यह थ्री टाइप्स के होते हैं। पहला यहाँ पर दिख रहा होगा non coplanar coplanar concurrent forces, या non coplanar non concurrent forces और नॉन कॉप्लेनर पैरेलल फोर्सेस। अब जो इतने टाइप्स की यहाँ पर दिख रही है इन सबको हमें याद रखना है, लेकिन इनको डिफाइन कैसे किया जाता है और इन सबका मतलब क्या होता है, किस आधार पर इनको डिफाइन किया गया है, वह वन बाई वन समझेंगे विथ एग्जाम्पल। तो यहाँ पर सबसे पहले हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं कौन सा, कॉप्लेनर फोर्सेस, जो आपको यहाँ पर लिखा दिख रहा होगा, यहाँ समझ लें ध्यान से, ठीक है। इस ये भी कितने थ्री टाइप्स के होते हैं, थ्री टाइप्स के इनको समझेंगे वन बाई वन। पहले जैसा मैं समझा रहा हूँ वैसा ध्यान से सुन लें। हम बॉडी जानते हैं थ्री डी बॉडी, सबसे पहले मैं थ्री डी डायग्राम बना रहा हूँ, उसको ध्यान से देख लें और समझ लें। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जैसा मैं बना रहा हूँ, ये आपको इस तरह की एक बॉडी दिख रही होगी। इसको नीचे डॉट डॉट कर दें और यहाँ पर भी ऐसा डॉट डॉट चला जाएगा तो ये क्या मिलेंगे जाने, तो आपको आप थ्री डी व्यू दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होते हैं, जो दिख रहा है ये थ्री डी व्यू है। नॉर्मल हम प्लेन की बात करते हैं, अगर हम इसको नंबरिंग दें तो यहाँ पर ऐसे दे सकते हैं ए बी सी डी, और आगे भी इसको भी दे सकते हैं कुछ ई एफ जी एच, इसको एस दे दिया मैंने, ठीक है। अब ध्यान से सुने, यहाँ पर जो आपको ये दिख रहा होगा, जो मैं ये बता रहा हूँ, ये पर ए बी सी डी, ये इसका एक प्लेन है। ऐसे ही ये जो डिफरेंट प्लेनों से जुड़ा हुई एक क्या थ्री डी बॉडी है, जिसमें कि लेंथ विड्थ हाइट तीनों दिखती है। लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे सिंपल प्लेन की, ठीक है। क्या करेंगे, सिंपल प्लेन की। अब जो कॉप्लेनर फोर्सेज जो यहाँ पर डेफिनेशन आपको लिखी दिख रही होगी, इसको आप पढ़ के नॉर्मल समझ सकते हैं। इसमें लिखा हुआ है कि यदि कोई प्लेन है, क्या यदि एक प्लेन है, एक ही प्लेन के अंदर सभी फोर्सेस एक्ट हो रहे हैं, एक ही प्लेन के अंदर सभी फोर्सेस एक्ट हो रहे हैं, उस सिस्टम को बोलते हैं कॉप्लेनर फोर्सेस। यहाँ ना डायरेक्शन की बात करते हैं ना किसी पॉइंट की बात करते हैं, सिर्फ फोर्सेस की बात की जाती है कि एक ही प्लेन में। जैसे मान लो ए ए बी सी डी यहाँ पर प्लेन दिख रहा है आपको, इसको मैं इधर बना के देख बताता हूँ। इसको ये वाला प्लेन दिख रहा है ए बी सी डी, इसको मैं यहाँ पर बना लेता हूँ, ध्यान से देखें और समझें। ये मैंने प्लान थ्री डी व्यू से एक प्लेन नॉर्मल प्लेन उठा लिया और यहाँ बना दिया, ठीक है। इसको नंबरिंग दे दी ए, जैसा वहां पर दी बी सी डी। अब बात कर रहा है जैसा डेफिनेशन में हमने मान लिया एक फोर्स लग रहा है ए, ठीक है, फोर्स लग रहा है बी, फोर्स लग रहा है यहाँ पर सी, मतलब ये देखा एक प्लेन है, तीन फोर्स हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, पांच, कितने भी हो सकते हैं। एक ही प्लेन के अंदर, याद रखें, एक ही प्लेन के अंदर सभी फोर्स लग रहे हो तो उस हम सिस्टम को क्या बोलते हैं, coplanar forces. अब जो coplanar forces हैं इनका जो सिस्टम होता है ये थ्री टाइप से डिवाइड किया जाता है। पहला होता है कोप्लेनर नॉन करंट फोर्सेस, दूसरा होता है यहाँ पर system of coplanar non non concurrent forces और पैरेलल फोर्सेस। इन तीनों को वन बाय वन डिफाइन करेंगे कि ये जो हमारा प्लेन है जिसपे एक साथ कई फोर्स लगते हैं, इनको और अलग-अलग तरीके से कैसे डिफाइन किया जा सकता है। ठीक है, तो हम पहला समझा रहे हैं, ध्यान सुने, डेफिनेशन लिखी हुई है, आप उसको भी आसानी से पढ़ सकते हैं। तो अब मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, ध्यान से सुने। हमने मान लिया, पहले को समझा रहा हूं, एक हमारा क्या है, एक सिस्टम है। ठीक है, जिस तरह इसकी डेफिनेशन लिखी उसके हिसाब से आप आसानी से समझें। ये जो सिस्टम कहता है कि एक ही, मतलब सारे फोर्सेस एक ही प्लेन के अंदर होने चाहिए और एक ही पॉइंट पर एक्ट हो रहे हों। जैसे मैं यहां पर डायग्राम बना रहा हूं, ध्यान से देखें, फोर्स किधर की भी डायरेक्शन कैसी भी हो, लेकिन सारे पॉइंट कहां से एक ही पॉइंट पर मिलते हो। जैसे मैंने मान लिया इसको F1 मान लो, इसको F2 मान लो और इसको F3 मान लो और इसको हम F4 मान लेते हैं। मतलब चार फोर्सेस हैं, एक ही प्लेन के अंदर हैं, लेकिन कहां एक ही बिंदु पर मिलते हैं। या चारों फोर्सों की हम जो क्रिया रेखा है ये वाली, इसको बढ़ाते हैं तो कहां पर एक ही बिंदु पर टकराते हैं चारों फोर्सेस की क्रिया रेखा। इस टाइप के फोर्सेस को हम क्या बोलते हैं, यहां पर जो लिखा है coplanar non concurrent forces, non concurrent forces. अब इसी तरह अगर नेक्स्ट की बात करोगे तो नेक्स्ट की अगर डेफिनेशन पढ़ोगे तो ऐसा कुछ बताया गया, एक ही प्लेन, प्लेन कैसा हो, एक ही प्लेन हो, और एक ही प्लेन के अंदर क्या हो, सारे फोर्स लग रहे हो, मतलब क्रिया रेखा कैसी हो, एक ही प्लेन के अंदर हो, कैसी भी हो सकती है। ठीक है, इनमें ना डायरेक्शन से मतलब ना ही पॉइंट से मतलब। ये हो गया F1 और ये हो गया F2 और ये हो गया F3। याद रखें एक ही प्लेन के अंदर उनकी सभी फोर्सेस की क्रिया रेखाएं एक ही प्लेन के अंदर हो तो उस फोर्स को बोलते हैं system of coplanar non concurrent forces. ये कौन सा था, coplanar concurrent forces. ठीक है, यहाँ पर गैप नहीं, मैं सही कर देता हूं इसको, तो थोड़ा बहुत समझ में आया होगा आपको दोनों। ठीक है, ये इस क्या होता है, पहला क्या है, एक ही प्लेन के अंदर सभी फोर्स लग रहे हो, लेकिन उनकी जो क्रिया रेखाएं, जब उनको एक साथ सभी फोर्सों की जो क्रिया रेखाएं उनको अपन बढ़ाया जाए आगे की ओर तो एक ही पॉइंट पे मिलती हो, तो उस सिस्टम को बोलते हैं coplanar कॉन concurrent forces. लेकिन प्लेन एक ही हो, उसकी क्रिया रेखाएं कहीं भी हो सकती हैं, लेकिन एक ही प्लेन के अंदर हो तो उस सिस्टम को बोलते हैं system of coplanar non concurrent forces. मतलब जरूरी नहीं कि एक ही पॉइंट पर वही उन सारे ये सारे फोर्स एक ही पॉइंट पर मिल रहे हों। इस तरह आप चलते हैं और डिफरेंट टाइप्स के उनको भी समझ लेते हैं। नेक्स्ट है कोप्लेनर पैरेलल फोर्सेस। पैरेलल फोर्सेस ध्यान से आप समझें, ठीक है, क्योंकि बहुत ही इजी है पैरेलल। पैरेलल आप जानते हो एक दूसरे के समानांतर। हम छोटा सा एग्जांपल ले रहा, ध्यान से समझें। ये हमने क्या लिया, एक प्लेन है, एक ही प्लेन के अंदर ही बात की जा रही है, ना कि यहाँ पर दो प्लेनों एक साथ ज्वाइंट होते हैं या तीन प्लेन ज्वाइंट हो उनमें बात की है, एक सिंपल प्लेन की बात की जा रही है। पैरेलल मतलब ऐसे अगर मान लो एक फोर्स लगा हुआ है, दो फोर्स लगा हुआ है, तीन फोर्स लगा हुआ है, हमने इसको F1 मान लिया, इसको F2 मान लिया और इसको F3 मान लिया। यहाँ पर क्या लगा, वो तीन फोर्स लगे, लेकिन तीनों आपको कैसे दिख रहे होंगे, एक दूसरे के समानांतर, मतलब पैरेलल। तो इस टाइप के जो फोर्सेस का सिस्टम है, जब एक दूसरे के पैरेलल लगते हैं किसी एक ही प्लेन के अंदर, तो हम उसको क्या बोलते हैं, कोप्लेनर पैरेलल फोर्सेस। लेकिन ये दो टाइप, दो भागों में डिवाइड किए जाते हैं। एक तो होते हैं लाइक पैरेलल फोर्सेस, एक होते हैं अनलाइक पैरेलल फोर्सेस। अब दोनों में डिफरेंस समझें। ये तो हमारे जब लाइक पैरेलल फोर्सेस का मतलब होता है जो हमारे फोर्सेस हैं उनकी दिशा एक तर, एक ही ओर हो, मतलब एक ही दिशा में हो। जैसे कि यहाँ पर F1 की दिशा मतलब किधर ऊपर की ओर है, F2 की भी दिशा ऊपर की ओर है, F3 की भी दिशा ऊपर, तीनों फोर्सेस की दिशा कैसी है, एक समान है और तीनों ही पैरेलल है। तो इस टाइप के पूरे सिस्टम को हम क्या बोलेंगे, लाइक पैरेलल फोर्सेस। अब दूसरा जो सिस्टम है अनलाइक पैरेलल फोर्सेस, उसमें क्या होता है उसको भी समझ लेते हैं। मान लिया एक कोई सिस्टम है यहाँ पर, जैसा मैं बना रहा हूं। अब उसमें फोर्सेस कैसे होने चाहिए, याद रखें पैरेलल होने चाहिए। जैसे मैं बिल्कुल सेम एग्जांपल ले रहा हूं, ऐसे मैंने सेम लगा दिया। अब यहाँ पर मैंने क्या एक डायरेक्शन लगा दी, इसकी डायरेक्शन मैंने ऐसी कर दी, इसकी डायरेक्शन ऐसी कर दी। मतलब ये मान लिया मैंने F1 और इसको मान लिया F2, इसको मान लिया F3। अब यहाँ पर हमने क्या देखा, F1 की डायरेक्शन ऊपर को है, F2 की नीचे को है और F3 की, मतलब तीनों की डायरेक्शन अलग अलग है, लेकिन तीनों फोर्सेस कैसे हैं, पैरेलल हैं एक दूसरे से। इस टाइप के forces सिस्टम जब क्या हो, सभी फोर्सेस एक दूसरे के जो फोर्सेस हैं उसकी जो लाइन ऑफ एक्शन हुआ एक दूसरे से पैरेलल हो, लेकिन उनकी दिशाएं विपरीत हो, तो हमारा कौन सा होता है, अनलाइक पैरेलल फोर्सेस। तो आपको ये भी समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं और जो डिफरेंट टाइप्स के उनको भी समझ लेते हैं। नेक्स्ट आपको दिख रहा हो कौन सा, non coplanar forces. अब non coplanar forces वैसे डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, इन तीनों को भी समझेंगे, लेकिन नॉर्मल होते क्या है सबसे पहले वह समझ लेते हैं, ठीक है। Non coplanar forces क्या होते हैं कि जब जो हमारे फोर्सेस हैं किसी सिस्टम के ऊपर लगते हैं, लेकिन वह एक ही तल में ना लग रहे हों, उनकी जो क्रिया रेखाएं हैं, लाइन ऑफ एक्शन है, एक ही तल में ना होकर अलग अलग तलों में हो, इस टाइप का सिस्टम होता हुआ होता है non coplanar forces. हम एक डायग्राम के थ्रू समझ लेते हैं।
जैसा भी डायग्राम बन रहा है उसको समझ, थोड़ा सा समझें, क्योंकि मैं थ्री डी मतलब डायग्राम बनाने की कोशिश की, आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ पर अगर ऐसा कुछ डॉट डॉट डाल दें जिससे कि आपको थ्री डी ऐसा दिखने लगे, और यहाँ पर इसको अब यहाँ पर देखिए थ्री डी जैसा थोड़ा थोड़ा व्यू दिख रहा होगा। अब ये अलग है, देखो एक प्लेन ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया। अब इन सबके अपोजिट भी एक एक प्लेन होते हैं। अब यहाँ पर क्या कह रहा है, मान लिया मैंने कि इस सिस्टम पर कोई फोर्स लग रहा है, हमने मान लिया एफ लग रहा है, एफ वन। इस सिस्टम पर भी कोई फोर्स लग रहा है, हमने मान लिया ये इस सिस्टम पर कोई फोर्स लग रहा है, एफ टू लग रहा है, ठीक है। इस सिस्टम पर भी कोई एफ थ्री फोर्स लग रहा है, मैंने मान लिया। मतलब एक ही प्लेन पर तीनों फोर्स नहीं लग रहे हैं, या तीनों फोर्स की जो लाइन ऑफ एक्शन एक ही से एक ही प्लेन पर नहीं है, अलग अलग प्लेन पर, अलग अलग जब प्लेन, अलग अलग प्लेन पर जो उसकी क्रिया रेखाएँ होती हैं फोर्सेस की, जब इस टाइप के पूरे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, non coplanar forces. अब जी non coplanar forces different types के होते हैं, जो यहाँ तीन प्रकार के लिखे हुए हैं। इन तीनों को वन बाय वन समझ लेते हैं। तो पहले को मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं non coplanar concurrent forces. तो यहाँ पर उसका डायग्राम बना रहा हूं, ध्यान से समझ लें, थोड़ा फास्ट, ठीक है। थ्री डी व्यू से समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उसमें ही जब अलग अलग क्या होते हैं, प्लेन होते हैं, ठीक है। ये थ्री डी टाइप का मैंने बना दिया। अब ये तीन प्लेन यहाँ पर दिख रहे होंगे आपको। अब ये क्या कह रहा है, coplanar forces क्या कहता है कि जो भी हमारे फोर्सेस हैं वो एक ही बिंदु से, मैंने मान लिया ए बिंदु है, इस पर से हमने एफ वन फोर्स गुजर रहा है, मैंने मान लिया। एक दूसरे प्लेन पे कौन सा जा रहा है, एफ टू मान लिया मैंने, और तीसरे पे कौन सा जा रहा है, एफ थ्री मान लिया। कहने का मतलब है तीनों फोर्सेस की जो पॉइंट पॉइंट है, जो बिंदु है जहां पर ये तीनों जो जिसकी लाइन ऑफ एक्शन कट करती हैं, वह एक ही बिंदु से गुजर रही है, लेकिन उनकी जो क्रिया रेखाएं वो अलग अलग प्लेनों में है। देखो मान लिया वन एक प्लेन में है, टू जी हमारा टू प्लेन में है और ये थ्री प्लेन है, मतलब तीनों प्लेनों में उसकी क्रिया रेखाएं, लेकिन अगर उनकी क्रिया रेखाओं को आगे बढ़ाया जाए तो कहां पर मिलती, एक ही बिंदु पर मिलती। इस टाइप के जो फोर्सेस का सिस्टम है उसको क्या बोलते हैं हम, non coplanar concurrent forces. अब समझते हैं हम हमारा सेकंड वाला non coplanar non concurrent forces. तो इसी तरह हम क्या कर सकते हैं, जो मैंने जस्ट ऊपर भी बताया था उसको उसको एक बार और समझ लेते हैं। ये क्या कहता है कि हमारी जो क्रिया रेखाएं वह कहां से हो, अलग अलग प्लेन में हो, कैसे हो, अलग अलग प्लेन में हो, लेकिन एक ही बिंदु उन, उनको बढ़ाने पर फोर्सेस को एक ही बिंदु पर ना मिलती हो। जैसे कि हमने मान लिया ये हमारा ऊपर का ए है, हमने हमने मान लिया यहाँ पर एक फोर्स लग रहा है एफ वन, और यहाँ पर हमने मान लिया क्या, यहाँ पर एफ टू फोर्स लग रहा है, और यहाँ पर कौन सा लग रहा है, एफ थ्री फोर्स लग रहा है। अब हमने यहाँ पर क्या देख रहे हैं, अगर इनकी जो लाइन ऑफ एक्शन ए वाली है और ए वाली ये बढ़ाई जाए तो एक ही बिंदु पर नहीं मिलेंगी, लेकिन उनकी क्रिया रेखाएं तीनों अलग-अलग प्लेन पर हैं, एक ही प्लेन पर नहीं है। तो इस टाइप के फोर्सेस के सिस्टम को क्या बोलते हैं, non coplanar non concurrent forces, जब उनकी क्रिया रेखाएं एक ही बिंदु को नहीं काटती। थर्ड है नॉन कोप्लेनर पैरेलल फोर्सेस। अब इसको भी समझ लेते हैं पैरेलल फोर्सेस को, वैसे मैं ऊपर इसको समझा चुका था, लेकिन यहाँ पर बात हो रही है अलग-अलग प्लेन की। जैसा इसको ऊपर समझाया वैसा ही इसको समझा देता हूं मैं। ये हमारे तीन प्लेन दिख रहे होंगे आपको, वन टू थ्री। यहाँ पर बात हो रही पैरेलल फोर्सेस की, जैसे कि मैंने ये लगा दिया, ठीक है। अब इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, मतलब इनकी लाइन ऑफ एक्शन देख रहे हैं तीनों पे हमारे जो, जो भी यहाँ पर प्लेन बने तीनों में से होकर गुजर रही हैं। लेकिन ये जो फोर्स लगे, मान लिया एफ वन मान लिया इसको, ये मान लिया मैंने एफ टू मान लिया और इसको एफ थ्री मान लिया, मतलब एक दूसरे कैसे हैं, एक दूसरे के पैरेलल लगे हुए हैं लेकिन अलग-अलग प्लेनों में। इस टाइप का सिस्टम कहलाता है नॉन कोप्लेनर पैरेलल फोर्सेस। तो ये मेरी कोशिश थी, जो भी हमारा फोर्सेस का सिस्टम था डिफरेंट टाइप्स के जितने भी मैंने बताए उन सभी पे क्वेश्चन पूछे आते हैं। एक बार अगर वीडियो अगर रिपीट करके देख लेते तो सबको समझ में आ जाएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें। Thank you friends.